सभी विद्यार्थियों को नमस्ते। विद्यार्थियों, इस वीडियो के अंतर्गत हम NIOS कक्षा 12 में जो Yoga Assistant सब्जेक्ट है, जो कि एक वोकेशनल सब्जेक्ट है, जिसका कोड है 667, इस पाठ के हम पहले चैप्टर को पढ़ रहे थे। तो पिछले वीडियो अगर किसी ने नहीं देखा है तो आप देखिए, मैंने पहला चैप्टर को आधा पढ़ा दिया है। अब इस वीडियो में हम इससे आगे का भाग पढ़ते हैं। तो हमने इस चैप्टर में पिछली बार पढ़ा था कि योग के जो भी योगी हुए हैं उनके बारे में हमने प्रत्येक के बारे में जानकारी प्राप्त की। अब हम इससे आगे का भाग देखेंगे। अब हम पढ़ेंगे योग के विभिन्न मार्ग, कि योग के विभिन्न मार्ग कौन-कौन से हैं वो हम देखेंगे। योग के विभिन्न मार्ग हैं जो एक ही बिंदु या स्रोत तक ले जाते हैं। तो देखो, योग अलग-अलग तरीके से होता है, विभिन्न उसके मार्ग हैं, लेकिन जो उसका एक ही बिंदु या स्रोत तक ले जाता है, लेकिन वो अलग-अलग मार्ग हो, लेकिन वो लेके कहाँ तक जाता है, एक ही बिंदु तक लेकर जाता है। योग के सभी मार्गों का एक ही उद्देश्य है, शारीरिक स्वास्थ्य, मानसिक शांति और उच्च जागरूकता। यानी योग, योग के जितने भी मार्ग हैं, तो अलग-अलग तरीके से आप योग करो, लेकिन उनका उद्देश्य क्या है कि व्यक्ति का शरीर स्वस्थ रहे, उनको मानसिक, मानसिक शांति मिले और उच्च जागरूकता रहे। योग की प्रमुख शाखाएं हैं कुंडलिनी योग, नाद योग, हठ योग, भक्ति योग, ध्यान योग, कर्म योग, राजयोग, स्वर योग, ज्ञान योग और भी कई। तो ये योग के विभिन्न मार्ग हैं, विभिन्न इसकी जो है शाखाएं हैं। तो आपको याद रखने की योग की विभिन्न शाखाएं कौन-कौन सी होती है। हमारे व्यक्तित्व के विभिन्न पहलुओं के अनुसार मुख्य रूप से पांच मूल समूह हैं। यानी जो हमारा व्यक्तित्व होता है उसके हिसाब से हम पांच तरह के योग की शाखाओं को अपनाते हैं। पहला है कर्म योग, गतिशील व्यक्तित्व के लिए गतिविधि का मार्ग। दूसरा है भक्ति योग, भावनात्मक, भावनात्मक व्यक्तित्व के लिए भक्ति मार्ग। जो भावनात्मक व्यक्तित्व का विकास करना चाहता है उसको भक्ति मार्ग को अपनाना चाहिए, ठीक है। जो गतिशील व्यक्तित्व के लिए होता है उसके लिए, उसके लिए कर्म योग जरूरी है। ज्ञान योग, पूछताछ का मार्ग यानी, यानी दर्शन। राजयोग, अंतर्मुखी व्यक्तित्व के लिए आत्मनिरीक्षण का मार्ग। तो अंतर्मुखी जो व्यक्तित्व होता है यानी कि सिर्फ अंदर से ही अपने बारे में सोचता रहता है, जो किसी ज़्यादा बातचीत नहीं करता है, है ना, सिर्फ चिंतन ही करता रहता है, उसके लिए राजयोग होता है। अगला है हठ योग, एक हठी व्यक्तित्व के लिए शरीर की मानसिक, शारीरिक और सूक्ष्म यानी कि पौराणिक या बायो, बायोप्लाज्मिक शक्तियों को संतुलित करने का मार्ग। तो इस तरह से ये पांच प्रकार के योग होते हैं जो कि आज हमारे व्यक्तित्व को देखते हुए इन योगों को अपनाया जाता है। वैसे तो योग के अलग कई कई तरह की शाखाएं हैं। स्वामी शिवानंद का एकात्मक योग में दृढ़ विश्वास था। तो हमने स्वामी शिवानंद के बारे में हमने पिछले वीडियो में पढ़ा है, इसी चैप्टर में पिछले पिछले जो, जो चैप्टर में पिछला जो भाग है उसमें बता रखा है कि स्वामी शिवानंद कौन थे। तो स्वामी शिवानंद का एकात्मक योग में दृढ़ विश्वास था। इसमें व्यक्तित्व के सभी पहलुओं को इन विभिन्न मार्गों के संयोजन के माध्यम से प्रसारित किया जाता है।
प्रारंभ में व्यक्तित्व को इन पांच मार्गों यानी एकात्मक योग के संयोजन को अपनाना चाहिए। तो प्रारंभ में व्यक्ति है उसको जो ये पांच मार्ग है यानी एकात्मक योग के जो पांच मार्ग है उनके संयोजन को यानी उनके मिल है ना एक साथ उनको अपनाना चाहिए। उस मार्ग पर जोर देना चाहिए जो किसी के व्यक्तित्व के प्रमुख पहलू के साथ समकालिक हो। आइए अब योग के इन पांच मार्गों के बारे में विस्तार से जान जानें। तो देखिए ये जो आपकी बुक है वो इंग्लिश मीडियम में बुक आपकी जो NIOS की साइड पे दे रखी है, Hindi Medium में वहाँ बुक उपलब्ध नहीं है। तो हमने इंग्लिश मीडियम की बुक को Hindi Medium में कन्वर्ट करने की कोशिश की है। तो यहाँ पे ये है कि कुछ शब्द ऐसे हैं जो कि पूर्ण रूप से हिंदी हिंदी में ही मतलब कन्वर्ट हुए हैं, है ना। तो जैसे कि ये प्रमुख है, है ना, तो प्रमुख में जो है हम प्रमुख वैसे हिंदी में जब हम लिखते हैं तो प्रमुख इस तरह से लिखते हैं, लेकिन अगर इसको वर्ण विच्छेद किया जाता है तो यह आधा प, हलंत प और र और मुख इस तरह से आता है ये। तो यहाँ पर जो है इस चैप्टर के अंदर आपको कई बार दिखेगा, अधिकतर जगह पर दिखेगा कि यहाँ वर्ण विच्छेद किए हुए ही शब्द आपको मिलेंगे। तो इसमें आपको कंफ्यूजन नहीं होना कि क्या लिखा हुआ है, ठीक है। वैसे मैं आपको पढ़ा ही रही हूँ, आपको और अच्छे से समझ में आ ही रहा होगा, फिर भी कोई दिक्कत हो तो आप कमेंट जरूर कीजिएगा। अगला है कर्म योग। देखो अब हम योग के इन पा, पांचों मार्गों के बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे। तो कर्म योग, कर्म योग क्या होता है? कर्म योग उपनिषद में वर्णित पहला योग है। तो कर्म योग क्या है? जो भी उपनिषद है उसमें वर्णित ये पहला योग है। कर्म का अनुवाद कार्रवाई के रूप में किया जाता है। कर्म यानी कि काम करना, क्रिया करना, ठीक है, उसके रूप में किया जाता है, जिससे हम जानबूझकर या अनजाने में करते हैं। कर्म योग योग वास्तव में गतिशील ध्यान का योग है। यह बिना किसी अपेक्षा और प्रतिफल के निरंतर जागरूकता के साथ हमारे दैनिक कार्य का परिदर्शन प्रदर्शन करता है। तो ये बिना किसी अपेक्षा के, बिना किसी प्रतिफल के, यानी कि हम काम करते रहते हैं, हम क्रियाएं करते रहते हैं, है ना, उसकी हमें कोई इसका प्रतिफल की यानी इस क्रिया को करने के बाद मुझे क्या प्रतिफल मिलेगा उसकी कहीं हमें कोई उम्मीद नहीं रहती। हम कई काम ऐसे करते हैं जो कि हमारी बिना अपेक्षा के भी होते हैं। हाथ में लिए गए कार्य में स्वयं को पूरी तरह से समाहित करके हम अहंकार की शक्ति को कम करते हैं। कर्म योग केवल निस्वार्थ कर्म या सामाजिक कार्य नहीं है। कर्म योग तुलना और अपेक्षा के बिना पूरी जागरूकता और समर्पण के साथ किया गया कार्य है। देखो कर्म योग का मतलब ये नहीं कि आपको सामाजिक कार्य कर रहे हो, समाज के लिए कार्य कर रहे हो या निस्वार्थ भाव से काम कर रहे हो, ये नहीं। इसके अलावा भी क्या है कि आपने इस योग में जो तुलना और अपेक्षा, यानी किसी काम से आप तुलना नहीं कर रहे अपने काम की, ठीक है, और उससे कोई अपेक्षा नहीं रखे रख रहे, उस काम से कोई अपेक्षा नहीं रख रहे, निस्वार्थ भाव से जागरूक होकर अपने आप को पूर्ण रूप से उस कार्य में समर्पित करते हुए आप वो काम कर रहे हैं और उस काम को काम को आपने अपने भगवान को समर्पित किया है। जैसा कि भगवत गीता में वर्णित है, कर्मणे विधिका स्त्रेत फले शुभ कादाचन, है ना। कर्म योगी के उदाहरण स्वामी विवेक शिवानंद सरस्वती है। तो कर्म योगी के उदाहरण कौन है? स्वामी शिवानंद सरस्वती। इन्होंने कर्म योग को महत्व दिया। कर्म योग योग कर्म और सेवा का मार्ग है। तो कर्म योग क्या है? कर्म और सेवा का मार्ग। अगला है भक्ति योग।
शब्द भक्ति जड़ से आता है, भाजा, जिसका अर्थ है प्यार करना, सेवा करना। देखो जो भक्ति शब्द है वो किससे बना हुआ है? भाजा शब्द से बना हुआ है, जिसका अर्थ है प्यार करना। ये भाव ए, ये एक भाव है। योग एक भक्ति से जुड़ा है, यानी कि हमें जिससे जिसके प्रति प्रेम होता है हम उसकी भक्ति करते हैं, उसे श्रद्धा रखते हैं। आपका जिस देवी देवता में आपको प्रेम होगा उस देवी देवता से, तो आप उसकी भक्ति करोगे। तो यह भाव है, एक तरह का ये भाव होता है। योग जब योग जब भक्ति से जुड़ जाता है तो वह बन जाता है भक्ति योग। भावनाओं को सकारात्मक दिशा में प्रवाहित करना ही भक्ति योग है। हमारी अभिव्यक्ति के रूप में हमारी भावनाएं बह जाती है। भक्ति योग के अभ्यास से इस भावना को एक देवता, एक गुरु या एक उपयुक्त वस्तु की ओर एक सकारात्मक दिशा में निर्देशित और निर्देशित किया जा, जाए जाएगा। तो देखो हम जो है भक्ति योग के अभ्यास से क्या होगा कि इसे इस भावना को एक देवता के प्रति, किसी एक गुरु के प्रति या किसी एक वस्तु के प्रति हमारी इतनी भक्ति होती है, है ना, कि हम उसी दिशा में अपने आप को सकारात्मक सोच रखते हुए और उसी दिशा में हम अपने कर्म को करते हैं। भक्ति योग है, भक्ति क्या है? योग है, और यह बहुत ही सरल और सामान्य है। भक्ति योग का घटक है भव, यानी कि भक्त और और इसमें सर, इस रास्ते में भक्त आत्मसमर्पण या के या कहे कि माध्यम से अपने अहंकार को मारता है। आत्मसमर्पण प्रेम का यह मार्ग अंतर्हीन धैर्य और धीरज की मार्ग मांग करता है। तो जो ये प्रेम का मार्ग यानी आप आत्म रूप से उस, उस व्यक्ति की, उस देवता के प्रति, उस भाव के प्रति समर्पित होकर वो भक्ति का भाव रखते हैं और आप धैर्य से धीरे से उस मार्ग पर चलते हैं। जैसा कि मीराबाई के जीवन में देखा गया तो मीरा भाव पूर्ण रूप से श्री कृष्ण की भक्त हो चुकी थी, ठीक है। तो उनके जीवन में देखा गया तो उन्होंने एक भक्ति मार्ग का योग अपनाया था। भक्ति अपने आप को पूरी तरह से भक्ति की वस्तु, भक्ति अपने आप में पूरी तरह से भक्ति की वस्तु में लीन कर लेता है। तो भक्त सॉरी भक्त अपने आप को क्या करता है, पूरी तरह से भक्ति की वस्तु भक्ति के अंदर वो लीन कर लेता है, उस भाव में पूर्ण रूप से वो लीन हो जाता है। भावनात्मक और मानसिक समस्याएं गायब हो जाती है, एकाग्रता बढ़ती है। तो भक्ति भाव से क्या होता है कि जो भावनात्मक और मानसिक समस्याएं होती है वो गायब होती है और एकाग्रता बढ़ती है और उच्च जागरूकता और आत्म सकारात्मक साक्षात्कार का मार्ग प्रदर्शित होता है। तो उच्च जागरूकता आती है और आत्म साक्षात्कार का मार्ग भी उसमें पता मतलब उसमें प्रदर्शित होता है। तो इस तरह से भक्ति योग के बारे में बताया गया है। हमें अपने भीतर प्रेम विकसित करना होगा, लेकिन घृणा, ईर्ष्या, लोभ, स्वार्थ और आत्मकेंद्रितता का सम्मान सामना किए बिना प्रेम नहीं अपना पनपता। यानी कि अगर आपने अपने मन में ईर्ष्या है, घृणा है, लोभ है, स्वार्थ है और आत्मकेंद्रितता को अपनाया है तो आप के मन में किसी के प्रति प्रेम या भक्ति पनप ही नहीं सकती। तो ईर्ष्या, घृणा, लोभ, स्वार्थ और आत्मकेंद्रितता को ही आपको क्या करना पड़ेगा, पहले अपने मन से हटाना पड़ेगा। यदि हम इस मार्ग के ऊपर की ओर बढ़ना चाहते हैं तो हमें इस नकारात्मक भावना को नियंत्रित करना। नकारात्मक भावनाएं कौन सी हो गई? घृणा है, किसी से व्यक्ति से नफरत रखना, ईर्ष्या रखना, लोभ करना, स्वार्थ रखना, ठीक है, आत्मकेंद्रित यानी सिर्फ अपने बारे में ही सोचना। अगर इस तरह की भावनाएं आप अपने मन में रखते हो तो आप ये जो नकारात्मक भावनाएं हैं ये अगर रखते हो तो आप भक्ति मार्ग के पर नहीं चल सकते। तो भक्ति युग प्रेम और भक्ति का मार्ग है। योगेश्वर कृष्ण की विशेषता बताते हैं। भक्त भक्त गीता के बारहवें अध्याय में है के नौ रूप है भक्ति में समझाया भागवत पुराण, यानी कि श्रवणम। तो भक्ति के कई रूप हैं जो कि भागवत पुराण में समझा गए हैं। देखो भक्ति के नौ रूप बताए गए हैं, यहाँ तो प्रिंटिंग मिस्टेक है कि भक्ति के कितने रूप बताए गए हैं, भक्ति के नौ रूप बताए गए हैं। पहला है श्रवणम, कीर्तन, स्मरण, है ना, पाद से स्वाना, पाद सेवाना यानी कि चरणों की सेवा करना, ठीक है, अर्चना यानी अर्चना करना, है ना, वंदनम, दशा, सख्य और आत्मनिवेदन नम। तो इस तरह से नौ मार्ग भक्ति के बताए गए हैं। अगला है ज्ञान या ज्ञान योग। ज्ञान योग पूछताछ का मार्ग है, यह बुद्धि का मार्ग नहीं है, क्योंकि इसे आमतौर पर गलत समझा जाता है। इस मार्ग में व्यक्ति अस्तित्व के सार और अपने वास्तविक स्वरूप के बारे में पूछताछ करता है। ये रास्ता सबके लिए खुला है, लेकिन बहुत कम लोग इस रास्ते को अपनाना अपना मानते हैं या अपना पाते हैं। देखो ज्ञान योग क्या है, ये बुद्धि का मार्ग नहीं है, जबकि इसमें आमतौर पर लोग ये समझते हैं ज्ञान का मतलब होता है कि बुद्धि का विकास करना, जबकि ऐसा नहीं है। जो इस मार्ग में व्यक्ति क्या करता है, अपने अस्तित्व के सार और अपने अस्तित्व के स्वरूप के बारे में पूछताछ करता है। वो देखता है कि मेरा इस मैं इस दुनिया में आया हूँ तो मेरा अस्तित्व क्या है, ठीक है, मेरा वास्तविक कार्य क्या है, मेरा वास्तविक स्वरूप क्या है, इस धरती पर आने का मेरा क्या कर्म है, मैं क्या एक कर्म करने के लिए इस धरती पर पैदा हुआ हूँ या फिर मैं यहाँ पर आया हूँ, है ना। तो ये सब चीज़ें ज्ञान योग के द्वारा ही आपको पता चलती है। तो ये रास्ता सबके लिए खुला है, लेकिन बहुत कम लोग इसके रास्ते को अपना पाते हैं। तो ज्ञान योग का अर्थ है ध्यान संबंधी जागरूकता की प्रक्रिया जो हमें हमारी आंतरिक प्रकृति के करीब लाती है। तो ध्यान संबंधी जागरूकता की प्रक्रिया इसमें किया जाता है, ध्यान लगाया जाता है, ठीक है। और हमारी आंतरिक जो प्रकृति होती है, हमारी खुद की जो प्रकृति है, उससे हमें परिचित करवाता है कि भाई आप इस कार्य के लिए ही आप बने हुए हो। और हमारे सहज ज्ञान युक्त संकायों को जन्म देती है। ज्ञान योग के इस मार्ग का परिणाम सहज या ज्ञानवर्धक ज्ञान है। ज्ञान योग की प्रक्रिया आत्मविश्लेषण से शुरू होती है, यानी हम खुद खुद अपना ही विश्लेषण करते हैं, हम अपनी अच्छाई बुराइयों को देखते हैं, हम अपने अस्तित्व को पहचानने लगते हैं। शारीरिक शारीरिक, मानसिक, भावात्मक और बौद्धिक आत्मविश्लेषण ज्ञान योग की तकनीक का एक हिस्सा है। ज्ञान योग ज्ञान योग साधना के लिए हमें अपने शरीर, मन और भावनाओं की आवश्यकताओं, दिन के पहले विचार के बारे में एक आध्यात्मिक डायरी बनानी होगी। और अभ्यास प्रत्याहार और ध्यान ध्यान ज्ञान योग के साथ साथ राजयोग के हिस्से के रूप में वर्गीकृत किया जाता है। ज्ञान योग वास्तव में ध्यान का पूरक है। ज्ञान योग क्या है? जो ज्ञान योग है वो एक ध्यान का पूरक है, यानी ध्यान करना ही ज्ञान योग के अंतर्गत आता है। हम कई बार आपने जो जो अगर दसवीं क्लास में अगर आपने योग पढ़ा है, योग वाला सब्जेक्ट पढ़ा, तो उसमें देखो ध्यान योग के बारे में बताया गया है कि एकाग्र होना, किसी एक वस्तु पर ध्यान लगाना, ठीक है, अपने मस्तिष्क के बीच में ध्यान को केंद्रित करना, जहाँ अपन बिंदी लगाते हैं, और एकाग्र होकर बैठना, अपने सांसों की क्रियाओं को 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 ध्यान में लाना, उस पर एकदम ध्यान लगाना। तो इस तरह देखते हो कि आप एक अलग ही दुनिया में चले जाते हो। तो यही ध्यान योग के अंतर्गत आता है। तो अगर तो अगर ध्यान अगर ज्ञान और ध्यान को जोड़ दिया जाए तो यह समाधि का अनुभव हो देता है। तो जब ज्ञान और ध्यान को जोड़ते हैं तो किसका रूप देता, अनुभव देता है? समाधि का। महर्षि रमन और श्री अरविंद दोनों ही महान ज्ञानी योगी ज्ञान योगी थे। अगला है हठ योग। तो हम योग के शाखाओं के बारे में पढ़ रहे हैं, जो कि एक व्यक्तित्व विकास के लिए एक सामान्य योग पांच शाखाएं जो व्यक्तित्व के लिए बताई गई है, जो व्यक्ति करता है। हठ योग, योग उपनिषदों में हठ योग को शारीरिक और मानसिक अशुद्धि और संतुलन प्राप्त करने के साधन के रूप में वर्णित किया गया है। देखो योग उपनिषद में है ना, हठ योग को शारीरिक और मानसिक शुद्धि और संतुलन प्राप्त करने के साधन के रूप में वर्णित किया गया है। हठ योग सबसे अधिक जाना जाने वाला योग है और वास्तव में यह चेन लाइंजिंग का योग है। प्राण के बीच संतुलन विकसित करने के लिए शरीर में प्राण प्राण शक्ति और सॉरी प्राण के बीच संतुलन विकसित करने के लिए शरीर में प्राण शक्ति और चित्त शक्ति हठ योग पर महान पाठ योगी स्वा स्वात स्वात्मा राम द्वारा लिखित हठ योग प्रदीपिका है। योग द्वारा एक अनन्य गोरखनाथ के रूप में जाना जाता है। देखो योगी योगी द्वारा एक अन्य गोरखनाथ के रूप में जाना जाना जाता है। तो एक तो योगी कौन हो गए? एक योगी तो ये हो गए कि स्वात्मा राम द्वारा लिखित हठ योग प्रदीपिका है, तो स्वात्मा राम भी एक हठ योगी थे। इसके अलावा जो है गोरखनाथ भी क्या थे? हठ योगी थे। गोरख गोरख संहिता एक तीसरा एक ती, एक जो है जो है ये घेंडा संहिता महर्षि घेंडा द्वारा लिखित है। एक तीसरा योग कौन सा हो गया? एक तीसरा जो योग है, एक तीसरा जो योगी है वो कौन है? घेरंडा संहिता द्वारा महर्षि जो घेरंडा द्वारा लिखा गया, ये भी हठ योग के अंतर्गत आता है। हठ योग का उद्देश्य शरीर नाड़ियों को शुद्ध करना है। चैनल मतलब नाड़ियाँ, जो हमारे शरीर में जितनी भी नाड़ियाँ उसको शुद्ध करना है। हठ योग अवधारणा के अनुसार मन को शुद्ध करने के लिए पूरे शरीर को पूर्ण शुद्धि की प्रक्रिया से गुजरना आवश्यक है। हठ योग को शुद्धिकरण के विज्ञान के रूप में भी जाना जाता है। ग्रंथों में षटकर्म नामक शुद्धि के लिए छह प्रकार की क्रियाओं का वर्णन किया गया है। ये तकनीकें हैं। पहला है धोती, वस्ती, नेति, नौली, त्राटक और कपाल भाती। ये हठ योग के अंतर्गत ही आता है। तीनों ये जो तकनीक है वो हठ योग की क्रियाओं के अंतर्गत माना जाता है।
किसी अन्य अवधारणा के अनुसार शास्त्रीय आसन, प्राणायाम, मुद्रा, बंध को भी हठ योग अभ्यास माना जाता है। आंतरिक ऊर्जा की परस्पर क्रिया क्रिया तो आंतरिक ऊर्जा की क्रिया भी आती है। हठ योग का अर्थ है मिलन, पौराणिक और मानसिक बल जिसके परिणाम स्वरूप उच्च चेतना का जागरण होता है। सकारात्मक और नकारात्मक शक्तियों के बीच सामंजस्य। हठ योग की अवधारणा इन दो महान शक्तियों के बीच सामंजस्य स्थापित करना है। आई डी ए और पिंगला, सूरज और चांद, सिंपैथिक और पैरासिम्पैथिक नर्वस सिस्टम के बीच सामंजस्य के एक बहुत ही भौतिक तरीके से इसके अंतर्गत किया जाता है। अब देखो, अब एकाग्रता मन और शरीर की शुद्धता शुद्धि पर निर्भर करती है। तो एकाग्रता किस पर निर्भर करेगी? अगर आपका मन और शरीर आपका शुद्ध रहेगा तो आपका एकाग्रता उतनी ही बढ़ेगी। हठ योग की मूल बातों के अनुसार सबसे पहले हम ऊर्जा पैटर्न को शुद्ध करते हैं और इसे संतुलित करते हैं। जब यह ऊर्जा पैटर्न नियंत्रित नियंत्रण में होता है तो व्यक्ति अपने मन को एकाग्र की एकाग्रता की ओर निर्देशित करता है। मन और शरीर का मिलन ही योग है। इन तीन बलों के बीच संघर्ष जैसे कि ईड़ा, पिंगला और सुषुम्ना अजना चक्र में होती है। कुंडलिनी जागृत हठ योग का विषय है। तो जब कुंडलिनी जागृत हो जाती है तो ये भी किसका विषय है? ये हठ योग का ही विषय है। अब देखो, हठ योग की कुछ ये मुद्राएं बताई गई हैं जो कि थोड़े हार्ड मुद्राएं होती है हठ योग में। अगला है राजयोग। राजयोग आत्मनिरीक्षण का मार्ग है। ये वह मार्ग है जिसमें व्यक्ति मन के विभिन्न क्षेत्रों अर्थात चेतना, चेतन, अवचेतन, अतिचेतन का पता लगाने का प्रयास करता है। अष्टांग योग के पाठ में राजयोग की विस्तार से चर्चा की जाएगी। अब ये कुछ पाठगत प्रश्न दे रखे हैं आपके। निम्नलिखित योग पथों को सम, पथों को संबंधित व्यक्तित्व के साथ मिलाइए, ठीक है, ये आपके प्रश्न कुछ दे रखे हैं। अगला है यौगिक शरीर, यौगिक शरीर विज्ञान पंचकोश। यौगिक अवधारणा के अनुसार मनुष्य को ऊर्जा या शरीर के पांच सूत्रों वाला कहा जाता है। देखो, मनुष्य को जो है ऊर्जा और शरीर के पांच स्रोतों वाला कहा जाता है, जो कि सबसे स्थूल से लेकर सबसे सूक्ष्म तक होता है। इन्हें कहा जाता है। देखो, स्थूल का मतलब होता है जो कुछ हमारी मोटी मांसपेशियां होती है, जो हमारे जैसे कि हमारे शरीर के जो मोटे मोटे अंग होते हैं, बड़े अंग होते हैं, वो स्थूल मांसपेशियों के अंतर्गत आते हैं। सूक्ष्म मांसपेशियां जो कि बहुत ही हमारी सूक्ष्म मांसपेशियां होती है, जैसे हमारी उंगलियां वगैरह हैं, है ना। इसके अलावा हमारा नाड़ी तंत्र है, वो सूक्ष्म मांसपेशियों में आता है, है ना। इन्हें कहा जाता है पंचकोश या पांच कोश। आइए इन पंचकोशों पर विस्तार से चर्चा करें। पहला है अनन्मय कोश, अगला है प्राण प्राणमय प्राणमय कोश, तीसरा है मनो मनोमय कोश, चौथा है विज्ञानमय कोश, पांचवा है आनंदमय कोश। तो अब इन एक एक इन कोशों के बारे में हम जानेंगे कि कोश क्या है। आनंदमय कोश, अनन्मय कोश है शरीर के भौतिक कोशों को अनन्मय कोश कहा जाता है। जो हमारे शरीर का भौतिक कोश है जो हमें दिखाई देता है, जिसको हम छू सकते हैं, तो वो भौतिक कोशों के अंतर्गत आते हैं। जैसे कि ये भोजन, जल और वायु पर निर्भर करता है। जो हमारा पूरा शरीर है वो किस पर निर्भर करेगा? भोजन, जल और वायु पर निर्भर करेगा। हम सांस लेते हैं, हम पानी पीते हैं, हम खाना खाते हैं। ये स्थूल या भौतिक शरीर मांसपेशियों, हड्डियों और रक्त से बना है। तो ये हमारा जो भौतिक शरीर है जो कि अनन्मय कोश में आता है, वो हमारी हड्डियाँ है, हमारी मांसपेशियाँ, हमारे रक्त से बना होता है और ये हमारे शरीर की शारीरिक संरचना रचना से मूल घटक है। तो हमारे शरीर की बनावट बनाने में ये जो हड्डियाँ है, मांसपेशियाँ है, रक्त है, ये इसके मूल घटक होते हैं, जो कि हम देख सकते हैं, हमारे शरीर को हम देख सकते हैं, छू सकते हैं, रक्त को हम देख सकते हैं, ठीक है, हमारी मांसपेशियों को हम छू के महसूस कर सकते हैं। तो ये सारा किस में आ गया? अनन्मय कोश में आ गया, जो कि भौतिक कोश के अंतर्गत आता है। भौतिक यानी जिसको हम छू सकते हैं, देख सकते हैं। अगला है प्राणमय कोश। ये एक महत्वपूर्ण म्यान है, म्यान या म्यान है, है ना, प्राणिक शरीर। ये दो कोश अनन्मय और प्राणमय कोश बुनियादी मानव संरचना का निर्माण करता है। देखो, एक तो हमारा अनन्मय शरीर होगा जिसमें मांसपेशियां, हमारी हड्डियां, हमारा रक्त आ जाता है। एक हमारा प्राण जो हमारे सांसों का आना जाना होता है। ये कभी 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 जो है ये हमारे प्राणिक के शरीर के रूप में संदर्भित किया जाता है। आत्मापुरी प्राणिक शरीर भौतिक शरीर से अधिक सूक्ष्म है, लेकिन प्राणिक शरीर और भौतिक शरीर एक दूसरे को प्रभावित करते हैं और अकेले मौजूद नहीं हो सकते। देखो, प्राणिक शरीर जो है, हमारा भौतिक शरीर एक दूसरे को क्या करते हैं, ये प्रभावित करते हैं। भाई हमारे शरीर में प्राण ही नहीं रहेगा तो हमारा भौतिक शरीर किस काम का। अगर हमारे शरीर हमारा भौतिक शरीर नहीं है तो प्राण भी कहाँ से आएंगे, ठीक है। तो प्राणिक शरीर है और हमारा जो भौतिक शरीर है वो एक दूसरे को बहुत ही प्रभावित करता है और एक से बिना दूसरे का अस्तित्व नहीं है। योग तकनीक का मूल मंत्र मंच है प्रा, प्राणिक शरीर और यह शरीर तीन और सूक्ष्म शरीर शरीरों द्वारा समर्थित है, अर्थात पंच पुराण, नाड़ियाँ और चक्रा चक्र। पुराण जी पुराण जीवन शक्ति या महत्वपूर्ण ऊर्जा है। पुराण एक संस्कृत संस्कृत शब्द है जिसका अर्थ है निरंतर गति। देखो प्राणायाम, प्राण, देखो प्राण क्या है, एक संस्कृत शब्द है जिसका अर्थ है निरंतर गति। देखो प्राण का मतलब संस्कृत शब्द से क्या है, प्राण हम बोलते हैं, प्राण हमारा जीवन जो हम निरंतर गति करते रहते हैं। जब व्यक्ति में प्राण होता है तो वो गति करेगा। प्राण में कोश पांच प्रमुख प्रमुख से बना है। पांच प्रमुख पुराण प्राण जो है प्राण से है, जिनमें है सामूहिक रूप से जो है कितने प्राण है, पांच प्राण है। पांच प्राण कौन कौन से है, जैसे कि मैं है, है ना, अपान है, समान है और उदास उदान और विज्ञान व्यान है। तो इस तरह से पांच जो है प्राण से ये बना हुआ है।
अगला है मनोमय कोश। मनोमय कोश एक साथ अनेक कार्य करता है और दोनों स्थूल को धारण करता है। यह कोश यह प्रत्येक शरीर के भीतर एक संदेश के रूप में कार्य करता है। बाहरी दुनिया के अनुभव और संवेदनों को सहज शरीर तक पहुंचाता है। ध्यान संबंधी अभ्यास सीधे इसे प्रभावित करते हैं, जो कि मनोमय कोश है। अगला है विज्ञानमय कोश। तो यह सूक्ष्म कोश का सहज शरीर है। अंतर्ज्ञान का यह शरीर व्याप्त है। अंतर्ज्ञान का जो यह शरीर व्याप्त है मनोमय कोश, और उससे भी सूक्ष्म है। इस तो उससे भी क्या है, बहुत सूक्ष्म है। इस कोश के जागृत होने पर अंतःकरण का अनुभव होने लगता है, जिससे ज्ञान का विकास होता है। तो ये विज्ञान कोश के अंतर्गत आता है, जो कि सूक्ष्म कोश जो सहज शरीर इसमें शामिल होता है। अगला आनंदमय कोश। यही आनंद कोश है, अति सूक्ष्म और अति अति यह सभी परिभाषाओं से परे है। जब व्यक्ति आनंदमय कोश को प्राप्त कर लेता है तो ये बहुत ही सूक्ष्म कोश है, जो कि सभी से परे है। अगला है नाड़ी चक्र। अब देखो नाड़ी चक्र जो है उसके बारे में हम अगले वीडियो में देखेंगे, वरना ये वीडियो आपको बहुत ही बड़ा हो जाएगा। तो उम्मीद है कि आपको ये समझ में आ रहा होगा। हालांकि ये जो Hindi Medium इंग्लिश मीडियम को बुक को इंग्लिश में हिंदी में कन्वर्ट किया गया है, तो थोड़ा शब्द को आपको समझने में दिक्कत हो रही होगी, लेकिन जैसे जैसे मैं पढ़ा रही हूँ बार बार इस वीडियो को सुनिए, है ना, उस हिसाब से उस लाइनों को आप समझिए। तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।